Goal, nation's leading institute.
Hello dear students, आज हम लोग AITS flashback test 2 का ORGANIC केमिस्ट्री का सॉल्यूशन करेंगे। क्वेश्चंस आपके सामने में दिख रहा है, चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं क्या है क्वेश्चन, कैसे सॉल्यूशन होगा। ओके, तो देखिए स्टूडेंट्स, जो फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 में कॉलम दिया हुआ है, मैच कॉलम का क्वेश्चन है। आसान सा क्वेश्चन है, क्या है चलिए देखते हैं। Match column 1 with column 2, ये आपका प्यूरिफिकेशन मेथड्स जो है और, uh, एस्टिमेशन मेथड्स उसका क्वेश्चन है जीओसी का। तो देखिए क्या दिया हुआ है, liquids that decomposes at its boiling point. Students, liquids का मिक्सचर जो अपने बॉइलिंग पॉइंट पे, ठीक है, या उससे पहले ही डिकम्पोज हो जाए, उसको सेपरेट करने के लिए जो हम लोग मेथड यूज करते हैं वो है डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर। ठीक है स्टूडेंट्स, इसका मतलब ए का हो जाएगा 4। जैसे देखो ए का ये रहा 4, और देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है। स्टीम वोलेटाइल लिक्विड, ये तो बहुत आसान है, स्टीम डिस्टिलेशन से करेंगे तो इसका हो जाएगा फर्स्ट स्टीम डिस्टिलेशन। तो बी का देखो इसमें दिया हुआ है 1। उसके बाद two liquids which have boiling points close to each other. Students, जैसे दो लिक्विड है और बॉइलिंग पॉइंट में बहुत कम का डिफरेंस है, करीब करीब मान लो 20 डिग्री का डिफरेंस है, ठीक है, 20 या उससे बिलो का डिफरेंस है, तो अगर ऐसा है लेस डिफरेंस है बॉइलिंग पॉइंट में, तो उसको सेपरेट करने के लिए हम लोग फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का यूज करते हैं। और वही अगर दो लिक्विड है और उसमें बॉइलिंग पॉइंट में ज्यादा का डिफरेंस है तो हम लोग सिंपल डिस्टिलेशन का यूज करते हैं। तो वही दोनों दिया है, देखो two liquids which have boiling points close to each other, तो इसमें कौन सा हो जाएगा फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, मतलब सी का हो गया सेकेंड। और D two liquids with large difference, अगर 20 से ज्यादा का हो गया डिफरेंस तो हम सिंपल डिस्टिलेशन का यूज करेंगे। तो थर्ड में देखो दिया है सिंपल डिस्टिलेशन, मतलब डी का 3। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये प्यूरिफिकेशन एंड एस्टिमेशन मेथड का एक सिंपल सा क्वेश्चन था। आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा 54 का फोर्थ ऑप्शन। ओके स्टूडेंट्स, चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो चलो देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है नेक्स्ट। ओके, तो 54 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन एक हम लोग के पास आ गया, क्वेश्चन नंबर 55। देखिए आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर का क्वेश्चन है ये हम लोगों के पास। क्या कह रहा है क्वेश्चन, सीखते हैं। Which nomenclature is not according to IUPAC system? IUPAC system के अकॉर्डिंग इसमें से कौन सा नाम नहीं है, ये आपसे पूछा है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलो देखते हैं।
देखो इसमें कौन कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, एक तो कार्बोक्सिलिक एसिड दिख रहा है और दूसरा कीटोन दिख रहा है। स्टूडेंट्स कार्बोक्सिलिक एसिड और कीटोन में जो प्रायर फंक्शनल ग्रुप होगा वो कौन सा होगा? कार्बोक्सिलिक एसिड। तो carboxylic acid prior functional group है, मतलब ये ओ जो हो जाएगा ये कीटोन ग्रुप सब्स्टिट्यूएंट की तरह हो जाएगा। सब्स्टिट्यूएंट की तरह उसको क्या बोलेंगे? ऑक्सो, कीटो भी बोल सकते हैं। चलो जैसा दिया देखते हैं। अच्छा, COOH जो है ये चेन टर्मिनेटिंग फंक्शनल ग्रुप है, तो अगर चेन टर्मिनेटिंग फंक्शनल ग्रुप यहां पे है और वही मेन फंक्शनल ग्रुप है तो नंबरिंग उसी के कार्बन से स्टार्ट होगा। ठीक है, करते हैं हम लोग वन टू थ्री फोर, ये फाइव और ये सिक्स। तो फाइव पे ऑक्सो, छह कार्बन का है तो हेक्स, प्राइमरी सफिक्स हो गया एन और सेकेंडरी सफिक्स ओइक एसिड। इसका मतलब ये तो करेक्ट आईयूपीएसी नेम दिया हुआ है, ये सही है। चलो सेकेंड ऑप्शन को देखते हैं। इसमें देखो एक एमाइन दिख रहा है, एल्कीन दिख रहा है, सीओएच दिख रहा है। अगेन सीओएच जो है वो चेन टर्मिनेटिंग है और वही सबसे प्रायर फंक्शनल ग्रुप है, NH2 सब्स्टिट्यूएंट हो गया, एमिनो बोलते हैं उसको। अब नंबरिंग तो फिर से यहीं से करोगे, one two three four five six seven, तो क्या नाम हो जाएगा स्टूडेंट्स इसका? इसका नाम अगर देखोगे तो थ्री पे आ गया एमिनो, तो देखो दिखा है थ्री एमिनो। फिर सात कार्बन का तो हेप्ट, और कितने पे इन है? फाइव पे इन, तो फाइव हेप्टीन ओइक एसिड। इसका मतलब ये भी करेक्ट दिया हुआ है सेकंड ऑप्शन भी। थर्ड को देखो, <clears throat> थर्ड में अगर हम लोग देखें तो फंक्शनल ग्रुप एक एल्कोहल दिख रहा है। तो स्टूडेंट्स एल्कोहल जिधर से, जिस टर्मिनल से नजदीक होगा उधर से नंबरिंग करेंगे हम लोग, ठीक है। तो इधर से देखो तो टू पे है, इधर से वन टू थ्री पे आ रहा है। सी एस थ्री को नहीं देखना है, प्रायोरिटी किसको देना है? फंक्शनल ग्रुप को। फंक्शनल ग्रुप जिधर से नजदीक रहेगा उधर से नंबरिंग करेंगे। तो स्टूडेंट्स नंबरिंग यहां पे हो जाएगा, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर। तो थ्री पे मिथाइल, ये देखो यही गलत दिया हुआ है, इसका एक्चुअल नेम क्या हो जाएगा? थ्री मिथाइल, ये हो गया सब्स्टिट्यूएंट आपका। कितने कार्बन का चेन स्टूडेंट? चार कार्बन का, तो रूट वर्ड हो गया ब्यूट, प्राइमरी सफिक्स हो गया एन, और कितने पे ऑल हो जाएगा? टू पे हो जाएगा ऑल। तो इसमें क्या क्या रहा है कि कौन सा आईयूपीएसी के अकॉर्डिंग नहीं है, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? थर्ड। फोर्थ को भी अगर देखना चाहो तो इधर से वन पे ट्रिपल बॉन्ड है, इधर से वन पे डबल बॉन्ड है, तो डबल बॉन्ड को प्रायोरिटी दोगे तो वन टू थ्री फोर, तो but one ene three yne या वन ब्यूटीन थ्री आइन, ई नहीं होगा यहां पे ये, तो वन ब्यूटीन और थ्री आइन, ये इसका आईयूपीएसी हो जाएगा। तो ये तो करेक्ट दिया है, तो इनकरेक्ट पूछ रहा था तो इसका करेक्ट आंसर थर्ड ऑप्शन होगा। ओके स्टूडेंट्स, आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। ओके, इसको इरेज कर देते हैं और चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के पास कौन सा है 55 के बाद। Okay, we have question number 69।
तो चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 60 में क्या है। देखो तीन कंपाउंड तुमको दे रखा है, ए बी और C, three compounds we have. And question में क्या कह रहा है, ए इज मेटामर, ये ई नहीं है, A is metamer of, A किसका मेटामर है? स्टूडेंट्स पॉइंट क्या है कि ए में एनएच, एनएच के इस साइड में CH3 लिखा हुआ है और इस साइड में CH2, CH2 और CH3 लिखा है। मतलब स्टूडेंट्स इधर 3 कार्बन है तुम्हारे पास और इस साइड में 1 कार्बन है, ठीक है। सेकंड को अगर देखो तो उसमें तो कुछ किया ही नहीं एक तरह से देखो तो NH, अच्छा NH के अबाउट मेटामेरिज्म हो सकता है स्टूडेंट्स। हम लोग जानते हैं कि मेटामेरिज्म शो करने के लिए पॉलीवैलेंट फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए, डाइवैलेंट हो सकता है, ट्राइवैलेंट, इस तरह का फंक्शनल ग्रुप चाहिए। यस, सेकेंडरी अमाइन हो सकता है इसके अबाउट। तो इसमें NH के इस साइड में 1 कार्बन दे दिया और इस साइड में 3 कार्बन दे दिया, तो भाई ये दोनों में डिफरेंस कहां कुछ हुआ? इधर 1 कार्बन, इधर 3 कार्बन लिखें या इधर 3 इधर 1, ये तो सेम ही हो गया कंपाउंड, तो ये कैसे मेटामर होगा? लेकिन एक बार थर्ड वाले को देखो, सी को देखो, इसमें CH3, CH2, NH और CH2, CH3 है, तो इधर 2 कार्बन है और इधर भी 2 कार्बन है इस फंक्शनल ग्रुप के अबाउट, तो 2 और 2 और इसमें कितना स्टूडेंट 3 और 1, तो ऑब्वियसली ये दोनों क्या होगा, metamer, nature of alkyl group में डिफरेंस आ गया दोनों साइड। तो इसमें 2 2 का कॉम्बिनेशन है और इसमें 3 1 का कॉम्बिनेशन है, तो कहता है कि ए किसका मेटामर है, तो सिर्फ सी का मेटामर होगा। तो आंसर देखो B only, C only, C only, correct answer क्या होगा, सेकंड ऑप्शन। ओके स्टूडेंट्स, तो सिंपल सा ये आइसोमेरिज्म का एक क्वेश्चन था आपके पास। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, चलिए इसको इरेज कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग के पास है स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 61। चलिए देखते हैं क्वेश्चन 61, बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है, decreasing order of acidic strength for following carboxylic acids. Students inductive effect के लिए आपको एक बात जरूर से पता होगा, डीएनपी रूल। डीएनपी का मतलब क्या students, D for distance, D हो गया डिस्टेंस, एन हो गया नंबर, पी हो गया पावर। जितना नजदीक रहेगा कोई ग्रुप उसका इंडक्टिव इफेक्ट उतना ज्यादा होगा, और डिस्टेंस इक्वल हो तो फिर नंबर देखेंगे कि एक है कि दो है कि तीन है ये, और वो भी इक्वल हो तो पावर देखेंगे। सबसे ज्यादा प्रायोरिटी इंडक्टिव इफेक्ट में डिस्टेंस को देंगे स्टूडेंट्स। ओके, अब हम ये भी जानते हैं कि एसिडिक स्ट्रेंथ को एक्सेप्टर ग्रुप बढ़ाता है और डोनर ग्रुप घटाता है, ठीक है। क्यों? कंजुगेट बेस ज्यादा स्टेबल होगा एक्सेप्टर के केस में। तो सीधा बात, एक्सेप्टर ग्रुप क्या करेगा स्टूडेंट्स, एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ा देगा। अब देखो <clears throat> यहाँ Cl कौन सा इफेक्ट लगाएगा, माइनस आई। NF3 plus कौन सा लगाएगा, माइनस आई। Cl कौन सा लगाएगा, माइनस आई। NO2 कौन सा लगाएगा, माइनस आई। सबसे ज्यादा priority again I am saying distance को देंगे इंडक्टिव इफेक्ट के लिए। तो यहाँ COH के बगल वाले कार्बन पे क्लोरीन लगा हुआ है, तो सबसे ज्यादा माइनस आई इसका ऑपरेटिव होगा, सबसे ज्यादा माइनस आई इसका होगा। और सबसे ज्यादा अगर माइनस आई इसका लेंगे, क्योंकि देखो इसमें नेक्स्ट टू नेक्स्ट पे लगा है, ये नेक्स्ट टू नेक्स्ट पे लगा है, इसमें भी वही बात है, तो इसीलिए डिस्टेंस सबसे नजदीक किसमें है, ए में। तो एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा किसका होगा, ए का। ठीक है, एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा ए का होगा। उसके बाद देखते हैं, इसमें देखो NF3 plus, Cl और NO2, ये तीनों इक्वल डिस्टेंस पे लगा है, और हम जानते हैं कि माइनस आई जो होता है वो NF3 plus का होगा, उसके बाद NO2 का होगा और उसके बाद क्लोरीन का होगा। तो NF3 plus चलो देखो किसमें लगा हुआ है, तो NF3 plus B में लगा है, तो A के बाद हो जाएगा B, उसके बाद NO2 किसमें लगा है, C में, और उसके बाद ये क्लोरीन ये D में, तो आंसर हो जाएगा A, B, C और D। चलो देखते हैं कौन से ऑप्शन में दे रखा है, A, B, C और D। A, B, C और D, फर्स्ट ऑप्शन, तो इसका करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन। ओके स्टूडेंट्स, तो इसमें इस बात को जरूर ध्यान रखेंगे, distance, number and power. Okay चलिए इसको मैं इरेज कर देता हूं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। 61 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत आसान सा एक क्वेश्चन है हाइब्रिडाइजेशन का आपके पास। चलिए देखते हैं हम लोग क्या है क्वेश्चन। कहता है what is hybridization of the carbon atoms numbered 1 and 2 respectively in the following structure. एक स्ट्रक्चर दिखा दिया हुआ है, उसमें कार्बन नंबर 1 और कार्बन नंबर 2 का आपसे हाइब्रिडाइजेशन पूछा। चलिए देखते हैं। ये रहा कार्बन नंबर 1, कितना सिग्मा बनाया है, एक एच के साथ, एक लेफ्ट साइड, एक राइट साइड, तो 3 सिग्मा एक पाई बनाया, तो भाई sp2 हो जाएगा कार्बन नंबर 1 का। और सेकंड को देखो तो 1 इधर और 1 इधर, 2 सिग्मा 2 पाई बनाया, तो sp। आंसर होगा sp2 एंड sp। तो sp2 एंड sp, ये आसान सा क्वेश्चन था आपको, आपके लिए। क्वेश्चन नंबर, अ, जो ये है, अ, 66, उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 4। ठीक है स्टूडेंट्स, ओके चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन चलो देखो कौन सा है। देखो क्वेश्चन नंबर 70। अब 70 में क्या कह रहा है इसको पढ़ते हैं एक बार। The total possible stereo isomers of the following compound. अच्छा क्वेश्चन है, समझो इसको, स्टीरियो आइसोमर। इसमें स्टूडेंट्स ज्योमेट्रिकल भी हो रहा है, यहां देखो इस दोनों कार्बन के अबाउट, डबल बॉन्ड के अबाउट, ये जो दोनों कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है उसके अबाउट ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म हो रहा है, और साथ ही साथ ये दोनों सेंटर जो है स्टूडेंट्स वो कायरल सेंटर है। ठीक है, ये दोनों सेंटर जो है वो कायरल सेंटर है।
तो कहने का मतलब इसमें अगर हम देखें तो ज्योमेट्रिकल भी हो रहा है, ऑप्टिकल भी हो रहा है। तो ऐसे केस को कैसे हैंडल करें? तो होता क्या है स्टूडेंट्स, अगर ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल दोनों हो रहा हो और दोनों का सेंटर अलग-अलग हो, यस ज्योमेट्रिकल यहां से हो रहा है और ऑप्टिकल यहां से हो रहा है। फिर से सुनो, अगर ज्योमेट्रिकल भी हो रहा हो, ऑप्टिकल भी हो रहा हो और दोनों का सेंटर अलग-अलग हो तो नंबर ऑफ जीआई को ऑप्टिकल से कोई फर्क नहीं पड़ता है, but number of optical isomer जो होता है वो ज्योमेट्रिकल पे डिपेंड करता है। इसका मतलब, इसका अगर आपसे पूछे नंबर ऑफ ज्योमेट्रिकल आइसोमर तो वन डबल बॉन्ड है, हम लोग सीधा सीधा लिख देंगे टू, इसमें कोई इधर उधर का बात नहीं है। लेकिन नंबर ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर अगर आपसे पूछे तो देखो कैसे करना है और क्यों होगा वो भी मैं बताऊंगा। तो सिंपल सा तरीका तुम देखो, तुम पहले इसका अलग से ऑप्टिकल निकाल लो। तो स्टूडेंट्स टू कायरल सेंटर है तो टू स्क्वायर फोर होना चाहिए, सिमेट्री तो है नहीं। अगर अलग से इसको निकालें, सिर्फ ऑप्टिकल को देखें, अगर ज्योमेट्रिकल को इग्नोर करें तो सिर्फ ऑप्टिकल को देखें तो कितना होना चाहिए, टू स्क्वायर फोर। लेकिन अब देखो इस फोर को तुम नंबर ऑफ जीआई से मल्टीप्लाई कर दो। क्यों मैं समझा रहा हूं अभी, फोर अलग से होना चाहिए, इसको नंबर ऑफ जीआई कितना, टू, टू से मल्टीप्लाई करो तो फोर इंटू टू कितना हुआ, एट। अब बात होता है भाई एट कैसे हुआ, इसको समझते हैं। तो देखो स्टूडेंट्स, यहां पे अगर सिस ले लें, ये जीआई जहां पे हो रहा है तो सिस और ट्रांस दो पॉसिबिलिटी है, तो इसको सिस ले लो और यहां पे जैसे मान लो कॉन्फ़िगरेशन are और आर लेते हैं, फिर सिस ले लो, फिर तुम एस और एस ले लो इन दोनों सेंटर पे, फिर तुम सिस ले लो, आर और एस ले लो, फिर सिस ले लो, एस और आर ले लो। और इसी तरह से ट्रांस में भी ले सकते हैं कि नहीं, कि ट्रांस ले लिए, आर आर ले लिए, फिर ट्रांस लेते हुए भी, ट्रांस लेते हुए ही एस एस ले लिए, फिर ट्रांस लेते हुए आर एस ले लिए और फिर ट्रांस लेते हुए एस और आर ले लिए। तो टोटल चार और चार मिला कितना हो गया, आठ। इतना करने का कुछ जरूरत नहीं है, तुम सीधा सा रूल याद रखो, जी आई और ओ आई दोनों साइमल्टेनियस हो रहा हो और दोनों का सेंटर डिफरेंट हो, अलग-अलग जगह से हो रहा हो, तो जी आई का नंबर इंडिपेंडेंट होगा। ऑप्टिकल का नंबर निकालने के लिए पहले उसका अलग से फाइंड आउट कर लो और उसको जी आई के नंबर से मल्टीप्लाई कर दो। ओके स्टूडेंट्स, तो चलो देखो एट किसमें दिया हुआ है, ये रहा फर्स्ट ऑप्शन आपका दिया है ऑप्टिकल आइसोमर का एट। अच्छा, इसमें स्टीरियो पूछ रहा है, कोई बात नहीं, जो स्टीरियो आइसोमर होगा ना स्टूडेंट्स, अब इसमें ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल को ऐड मत करना, टू प्लस एट टेन मत करना, ऑप्टिकल का स्टीरियो का जो नंबर होगा that is also equal to eight. इसमें जो ऑप्टिकल का नंबर आया है वही स्टीरियो का भी नंबर आएगा, क्योंकि इसके अंदर में ये भी आ रहा है, सिस ट्रांस ऑलरेडी इंक्लूडेड हो गया, तो टोटल नंबर हम लोग स्टीरियो का इसमें एट ही कहेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आंसर हो गया first option eight. Okay students, next question पे बढ़ते हैं, देखते हैं कौन सा है। चलिए इसको मैं इरेज कर दे रहा हूं और आगे अगले क्वेश्चन पे 70 के बाद कौन सा है। चलिए 70 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर 76।
देखिए क्या कहता है, the compound formed in the positive test for nitrogen in Lassaigne solution of an organic compound. Nitrogen के लिए जो लेसाइन टेस्ट करते हैं उसमें क्या होता है, जैसे एसएफई जो होगा सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट, उसमें क्या रहेगा, Na कार्बन तो रहेगा ही ऑर्गेनिक कंपाउंड में और नाइट्रोजन है, तो इसका मतलब एसएफई में NaCN रहेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, NaCN मतलब CN माइनस, NaCN है एसएफई में, सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट में क्या है NaCN, मतलब CN माइनस है। इसमें ऐड क्या करते हैं, FeSO4, FeSO4, FeSO4 का मतलब Fe2 प्लस, तो Fe2 प्लस उस CN माइनस के साथ मिलकर के FeCN हॉल सिक्स फोर माइनस बनाता है। सॉल्यूशन में डाइल्यूट H2SO4 डालते हैं, वो डाइल्यूट H2SO4 Fe2 प्लस को Fe3 प्लस में कन्वर्ट करता है, और वो Fe3 प्लस, वो Fe3 प्लस इसके साथ कंबाइन करके Fe4 FeCN हॉल सिक्स का हॉल थ्री, और ये कॉम्प्लेक्स बनाता है। और इसका जो कलर होता है स्टूडेंट्स वो होता है Prussian blue, Prussian blue colour का ये कॉम्प्लेक्स बनाता है। और इसी प्रूसियन ब्लू कलर के कॉम्प्लेक्स से हम आइडेंटिफाई करते हैं कि इस कंपाउंड में जरूर नाइट्रोजन रहा होगा। तो आपसे यही पूछा है कौन सा कंपाउंड बनता है जब नाइट्रोजन के लिए हम लेसाइन टेस्ट करते हैं, तो प्रूसियन ब्लू कलर का ये Fe4 FeCN हॉल सिक्स का हॉल थ्री, मतलब करेक्ट आंसर इसका होगा फर्स्ट ऑप्शन। ओके स्टूडेंट्स, ये भी एस्टिमेशन मेथड से एक क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन चलो देखते हैं कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों के पास क्वेश्चन नंबर 78। तो देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, arrange the following in decreasing stability order of anion. Carbanion का आपके पास स्टेबिलिटी पूछ रहा है कि क्या स्टेबिलिटी का ऑर्डर होगा। चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स, एक चीज तो दिमाग में सीधा बैठा लो ना, नेगेटिव चार्ज अगर है, चार्ज किसी के ऊपर है, तुम सीधा सा बात, एक सिंपल सा बात सोचो कि मान लो तुम्हारे ऊपर कोई एक बर्डन है, अब वो तुम्हारे ऊपर ही सिर्फ है तो तुम लेस स्टेबल हो, मुश्किल में हो। लेकिन अगर उस बर्डन को, उस मुश्किल को दो तीन दोस्तों में शेयर कर ले हम लोग, तो क्या होगा, वो मुश्किल कम हो जाएगा, तुम कंपैरेटिवली मोर स्टेबल होगे। उसी तरह से स्टूडेंट्स, किसी स्पीसीज पे चार्ज है, किसी एटम पे चार्ज है, अब वो चार्ज जितना ज्यादा डीलोकलाइज्ड हो, जितना ज्यादा स्प्रेड हो, उतना ज्यादा स्टेबिलिटी आएगा। अच्छा, दूसरा बात कि निगेटिव चार्ज है कार्बन पे, कार्बन आयन है ये, तो एक्सेप्टर ग्रुप, इस एक्सेप्टर ग्रुप जो है इसकी स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा क्योंकि वो पुल करेगा इलेक्ट्रॉन को, और डोनर ग्रुप स्टेबिलिटी को घटाएगा। तो अब इसमें अगर देखें तो NO2 हो गया माइनस एम से पुल करेगा, CN माइनस एम से पुल करेगा, लेकिन NH2 प्लस एम से डोनेट करेगा, OMe प्लस एम से डोनेट करेगा।
करेगा कि नहीं? अब एक्सेप्टर ग्रुप ऑब्वियस सा बात है, ज्यादा स्टेबलाइज किया इसको, तो NO2 का जो माइनस एम इफेक्ट है वो CN से ज्यादा होता है, ये माइनस एम का बात। तो ज्यादा स्टेबलाइज कौन करेगा स्टूडेंट्स? ज्यादा स्टेबलाइज किया ए, उसके बाद बी, अब सी और डी बच गया। तो स्टूडेंट NH2 और OMe में ज्यादा अच्छा डोनर कौन होगा सोचो। NH2 अगर डोनेट किया तो N पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, OMe डोनेट किया O पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, ज्यादा स्टेबल कौन होगा? N पे प्लस, लेस इलेक्ट्रोनिगेटिव पे प्लस ज्यादा स्टेबल होता है। मतलब अच्छा डोनर हुआ NH2, भाई अच्छा डोनर NH2 तो ज्यादा डोनेट कर दिया, ज्यादा डोनेट कर दिया तो स्टेबिलिटी तो घटा दिया, तो इसीलिए ज्यादा स्टेबल कौन होगा? D। तो ए बी उसके बाद हो गया डी और डी के बाद हो जाएगा सी। और ये देखो किसमें दिया ए बी डी सी, ये सेकंड ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका सेकंड। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़ते हैं आप। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है 78 के बाद 80। चलो क्वेश्चन नंबर 80 बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, एक इंटरमीडिएट का है, रिएक्टिव इंटरमीडिएट का। क्या है देखो, tertiary butyl carbocation is more stable than isopropyl carbocation. मैं बनाता हूं इसको, जरा देखो। टर्शियरी ब्यूटाइल, सी से तीन सी एच थ्री लगा दो और ये प्लस दे दो, ये हो गया टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकेटाइन। कहता है ये मोर स्टेबल है आइसोप्रोपाइल। आइसोप्रोपाइल कैसे बनाओगे स्टूडेंट्स? ये आइसोप्रोपाइल हो गया, यहां प्लस दे दो। Yes it is more stable. क्यों? ये तीनों सी एच थ्री कौन से इफेक्ट से स्टेबलाइज किया? हाइपर कंजुगेशन से। यहां भी दो सी एच थ्री कैसे इसको स्टेबलाइज किया? हाइपर कंजुगेशन से। प्लस आई भी लगाएगा, बट हाइपर कंजुगेशन और प्लस आई में प्रायोरिटी किसको देना है? हाइपर कंजुगेशन को। तो इसमें स्टूडेंट 9 हाइपर कंजुगेबल हाइड्रोजन या 9 अल्फा एच के थ्रू डोनेट किया और इसमें सिर्फ 6 अल्फा एच के थ्रू डोनेट किया। तो जितना ज्यादा हाइपर कंजुगेबल हाइड्रोजन होगा स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी। तो इसलिए टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी आइसोप्रोपाइल कार्बोकेटाइन से ज्यादा होती है। अब हम लोग पढ़ते हैं इसको। Tertiary butyl carbocation is more stable than isopropyl carbocation, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है भाई, इसको करेक्ट कर लेते हैं। रीजन पढ़ो, the more is number of alpha H, alpha H is hyper conjugable hydrogen, more is stable due to hyper conjugative structure. No bond canonical structure ज्यादा बनेगा तो नो बॉन्ड रेजोनेंस एनर्जी ज्यादा रिलीज होगी, स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। तो ये करेक्ट रीजन है, रीजन तो करेक्ट है ही, साथ ही साथ ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी होगा। तो ऑप्शन हो जाएगा both A and R are true and R is the correct explanation of A, मतलब कि थर्ड ऑप्शन। तो 80 का कौन सा हो गया students? Third option. Okay, next question पे बढ़ते हैं, देखते हैं कौन सा है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं 80 के बाद एक न्यूमेरिकल है, देखिए क्वेश्चन नंबर 83, एस्टिमेशन मेथड से ये न्यूमेरिकल है आपके पास, और इसमें देखो कैसे सॉल्व करते हैं इसको हम लोग। हम्म। In Carius method of estimation of halogen, 0.15 gram of an organic compound gave 0.12 gram of AgBr. बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेट कितना है? वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड ये है 0.15 ग्राम, ठीक है, समझना ध्यान से। जिस तरह से एस्टिमेशन हुआ कैरियस से, फाइनली ये एजीबीआर कितना दिया, इसमें कुछ जरूरत ही नहीं है मेथड का, सिंपल मोल कंसेप्ट का क्वेश्चन है ये। तो एजीबीआर कितना दिया, देखो वेट ऑफ एजीबीआर तुमको कितना मिला, समझना बात को, 0.12 ग्राम, ये एजीबीआर का वेट मिला। तो मोल निकाल सकते हो, तो मोल्स ऑफ एजीबीआर कितना हो जाएगा, तो मोल कितना होगा, वेट बाय मॉलिक्यूलर वेट, तो 0.12, सिल्वर का 108 और ब्रोमीन का 80, तो 188, ये हो जाएगा तुम्हारा मोल्स ऑफ एजीबीआर। अब स्टूडेंट्स 1 मोल एजीबीआर में 1 मोल एजी और 1 मोल बीआर होगा, तो ब्रोमीन का भी मोल इतना ही होगा। ओके, तो मोल्स ऑफ ब्रोमीन कितना हो गया, तो 0.12 डिवाइडेड बाय 188, ये इसका मोल हो गया। अब मोल ऑफ ब्रोमीन आ गया तो वेट ऑफ ब्रोमीन भी निकाल सकते हैं। तो वेट ऑफ ब्रोमीन कितना हो जाएगा, तो मोल है 0.12 डिवाइडेड बाय 188 और इसको इसके मॉलिक्यूलर वेट, एटॉमिक वेट से मल्टीप्लाई करो, ब्रोमीन 80, 80, तो ये वेट ऑफ ब्रोमीन आ गया। अब ऑर्गेनिक कंपाउंड में टोटल ब्रोमीन कितना है स्टूडेंट, ये, अरे भाई ऑर्गेनिक कंपाउंड से ही वो एजीबीआर मिला एस्टिमेशन मेथड से, उस एजीबीआर में इतना बीआर है, तो यही तो ऑर्गेनिक कंपाउंड का बीआर है, तो इतना ब्रोमीन है। तो अपने से पूछा परसेंटेज ऑफ ब्रोमीन, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड में टोटल ब्रोमीन है इतना, कितना, 0.12 इंटू 80 डिवाइडेड बाय 188, इतना ब्रोमीन है। तो ये ब्रोमीन का वेट हो गया, डिवाइडेड बाय ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेट कर देते हैं, इंटू 100 कर देते हैं, तो परसेंटेज आ जाएगा। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेट देखो उधर हम लोग लिखे हुए हैं 0.15, डिवाइड कर दिए और इंटू 100, ये परसेंट होगा। तो सिंपल सा है, देखो 12 15 ये कैंसिल हो जाएगा, 3 से काट दो, ये दोनों कटेगा और मल्टीप्लाई करो। तो सिंपल सा ये, इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करोगे तो करीब करीब देखो 80, 0.12 है, 188, ये सॉल्व करने से करीब करीब 34 के आसपास 34.04% आता है। इतना तो आप सॉल्व कर ही सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो करेक्ट आंसर होगा इसका फर्स्ट ऑप्शन 34.04%। ओके, चलिए तो देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं।
तो 83 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के पास है क्वेश्चन नंबर 85 और 85 जो है ना स्टूडेंट, वो तो सिंपल आपका नोमेनक्लेचर का एक क्वेश्चन दे दिया है। और इसमें क्या है, decreasing priority order of some functional group, आपसे कुछ फंक्शनल ग्रुप का प्रायोरिटी ऑर्डर पूछा है, ठीक है। हम लोग पढ़ते हैं ना नोमेनक्लेचर में प्रायोरिटी ऑर्डर, तो वही है। इसमें तो देखिए सबसे ज्यादा कौन होगा, इसमें सी ओ एन एच टू हो जाएगा एमाइड, उसके बाद देखो तो सी एच ओ हो जाएगा एल्डिहाइड, उसके बाद एल्कोहल हो जाएगा और उसके बाद सी ट्रिपल बॉन्ड सी हो जाएगा। तो इसको ऑप्शन से मिला लो। तो सबसे ज्यादा सी ओ एन एच टू देखो जेड, जेड किसमें सबसे ज्यादा दिया है, ये देखो जेड, उसके बाद देखो एक्स हो जाएगा एल्डिहाइड एक्स, फिर वाई मतलब ओ एच और लास्ट में सी ट्रिपल बॉन्ड सी। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन है, ये आपको याद होगा प्रायोरिटी टेबल, तो उसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। ओके स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके पास है, अब ये क्वेश्चन नंबर 88, अच्छा क्वेश्चन है, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। In the given compound the bond energy of C H A, C H B, C H D is. Students होता क्या है ना, होमोलिटिक, समझो बात को, होमोलिटिक बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी या बॉन्ड एनर्जी बोले, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी या बॉन्ड एनर्जी एक ही बात हुआ। ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है स्टेबिलिटी ऑफ फ्री रेडिकल्स के, free radicals. Homolytic bond dissociation energy inversely proportional to stability of free radical, मतलब फ्री रेडिकल जितना ज्यादा स्टेबल होगा होमोलिटिक बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी उसकी उतनी ही कम होगी, ठीक है। इसका भी एक लॉजिक है स्टूडेंट, एक सिंपल सा बात है, तुम समझो। जैसे तुम इस तरह से समझो इसको, जैसे सी एच थ्री एच और एक तुम ले लो C H three C H two H, ठीक है, समझना बात को। इसको बॉन्ड को ब्रेक किए तो क्या मिलेगा, सी एच थ्री डॉट, इसको ब्रेक किए तो क्या मिला, C H three C H two dot. Student ज्यादा स्टेबल कौन होगा, सी एच थ्री डॉट या C H three C H two dot? C H three C H two dot ज्यादा स्टेबल होगा। अब समझो बात को, और सी एच थ्री डॉट हुआ लेस स्टेबल। इस सी एच बॉन्ड को, ये जो C H three C H two H second वाला है, इसको पता है कि मैं टूटने के बाद मोर स्टेबल रेडिकल बनाऊंगा, इसको पता है कि मैं टूटने के बाद मोर स्टेबल रेडिकल बनाऊंगा, तो टूटने की टेंडेंसी ज्यादा, और टूटने की टेंडेंसी ज्यादा मतलब तोड़ने में कम एनर्जी लगेगा, और तोड़ने में कम एनर्जी लगेगा तो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या होगा, लो। और इसको पता है कि टूटने के बाद मैं लेस स्टेबल रेडिकल बनाऊंगा, लेस स्टेबल रेडिकल बनाएगा मतलब बनने की टेंडेंसी कम, जबरदस्ती तोड़ना है तो ज्यादा एनर्जी देना पड़ेगा, मतलब इसका बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या होगा, high, bond dissociation energy high. तो तुम देखो लेस स्टेबल रेडिकल है तो बीडीई हाई है, मोर स्टेबल रेडिकल है, ठीक है, तो ये बीडीई लो है, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हुआ कि नहीं।
मतलब सीधा सीधा तुम फ्री रेडिकल बना लो एच को हटा के, उसका स्टेबिलिटी फाइंड आउट कर लो और उसको इन्वर्सली प्रोपोर्शनल लगा दो, वही हो जाएगा होमोलिटिक बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ऑर्डर। चलो तो मैं क्या करता हूं, इसको ये तो हो ही गया, तो इसको मैं इरेज कर देता हूं थोड़ा सा, और उसके बाद मैं आपको स्टेबिलिटी का ऑर्डर इसमें समझाता हूं। देखिए हम्म, अब देखो हम लोग फ्री रेडिकल बना के और उसका स्टेबिलिटी देखते हैं। तो जैसे सबसे स्टेबल फ्री रेडिकल कौन से केस में होगा, तो तुम सोचो एच डी अगर यहां से हटता है और यहां डॉट आता है तो number of hyper conjugable hydrogen सबसे ज्यादा होगा कि नहीं। इसका मतलब फ्री रेडिकल का स्टेबिलिटी का बात कर रहे हैं, स्टेबिलिटी ऑफ फ्री रेडिकल ये कौन से केस में सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, तो एच डी के केस में सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। फिर देखो ये टूटेगा यहां तो तीन और यहां एक, जो चार हाइपर कंजुगेबल हाइड्रोजन, इसका मतलब ये ज्यादा स्टेबल होगा एच बी वाला, होगा कि नहीं होगा। और उसके बाद देखो तो सबसे लेस स्टेबल यहां वाला रेडिकल बनेगा, तीनों अलग अलग केस में बना के देखेंगे हम लोग, तो उसके बाद एच ए वाला रेडिकल होगा। तो इसका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल लगा दो। तुमसे पूछा क्या, होमोलिटिक बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी या बॉन्ड एनर्जी, बात एक ही हुआ। तो होमोलिटिक बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी इसका उल्टा हो जाएगा, तो कैसे लिखेंगे, सी एच ए का सबसे ज्यादा, फिर सी एच बी का, और उसके बाद सी एच डी का। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलो देखो ये किसमें, सी एच ए, एच ए, फिर एच बी, फिर एच डी, तो एच ए फिर एच बी फिर एच डी। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑप्शन। क्लियर हो गया अच्छे से ये स्टूडेंट्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, इसको इरेज कर दे रहे हैं और अब देखते हैं 88 के बाद कौन सा क्वेश्चन है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर आ गया 92। सिंपल सा ये क्वेश्चन है आपके लिए, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स दिया हुआ है और इसकी स्टेबिलिटी पूछा है हमसे। क्या पूछा है क्वेश्चन, पहले स्टेटमेंट पढ़ो। Select the correct option for relative stability of resonating structure. तो ए, बी और सी तीन कैनोनिकल स्ट्रक्चर दिया है और उसका स्टेबिलिटी हम लोगों से पूछा है। फर्स्ट में टू पाई बॉन्ड्स है, सबका ऑक्टेट कंप्लीट है। सेकंड में वन पाई बॉन्ड है और कार्बन का ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। कार्बन पे प्लस है, गिन लो, छह इलेक्ट्रॉन है टोटल, तो ऑक्टेट इनकम्प्लीट। और इसमें देखो ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। तुम बोलोगे सर हम कैसे समझे ऑक्सीजन का ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, आता है ये छोटा छोटा डाउट है, आ जाता है स्टूडेंट्स को। तो ऑक्सीजन के लास्ट ऑर्बिट में सिक्स इलेक्ट्रॉन, एक प्लस है तो एक गया तो पांच, पांच में एक बॉन्ड बनाया तो कितना बचा चार, चार का मतलब दो लोन पेयर, तो चार इलेक्ट्रॉन वो वाला दो ये, तो सिक्स इलेक्ट्रॉन ही है ना, तो ये भी क्या हो गया ऑक्टेट इनकम्प्लीट। तो फर्स्ट कैनोनिकल स्ट्रक्चर में नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स ज्यादा है, नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड ज्यादा है, सभी का ऑक्टेट कंप्लीट है, तो स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा फर्स्ट मतलब ए का हो जाएगा।
अब बी और सी दोनों में ही ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, तो अब क्या करें? अब डिफरेंस देखो, इसमें <clears throat> इसमें पॉजिटिव चार्ज कार्बन पे है और इसमें पॉजिटिव चार्ज ऑक्सीजन पे है। हम जानते हैं मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव पे पॉजिटिव चार्ज लेस स्टेबल होता है, तो ओ पे जो पॉजिटिव है ये हो जाएगा लेस स्टेबल, कार्बन पे पॉजिटिव कंपैरेटिवली मोर स्टेबल। इस कारण से ए के बाद जो होगा वो होगा बी और बी के बाद होगा सी। तो correct answer A B C. चलिए देखते हैं कहां पे दिया हुआ है। ये देखिए सेकंड ऑप्शन में दिया है A then B then C, तो सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। ओके स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो ये था 92 नंबर क्वेश्चन। 92 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 94। ओके, तो चलो 94 को देखते हैं। Among given species identify correct marked atom XYZ as electrophilic center. मतलब सीधा सा इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर इनमें कौन सा है? सिंपल सा है भाई, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर कौन होगा जिसपे न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, जो इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेगा, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर होगा, न्यूक्लियोफाइल उस पर अटैक करेगा। चलो देखते हैं कहां पे अटैक करेगा। तो स्टूडेंट इसमें ये वाई देखो ये हो जाएगा, क्योंकि अगर कोई न्यूक्लियोफाइल है तो इस कार्बन पे डेल प्लस है, तो इस पे अटैक करेगा और सीओ को ओपन करेगा। ये नाइट्रोजन नहीं होगा, इसमें कार्बन होगा, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल अगर रहेगा तो कार्बन पे अटैक करेगा और सीएन बॉन्ड को ओपन करेगा, क्योंकि कार्बन पे डेल प्लस है। और इस केस में, थर्ड केस में देखो तो न्यूक्लियोफाइल CH3 पे अटैक करेगा, आई को भगाएगा, क्योंकि कार्बन पे डेल प्लस है। तो इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर कौन हुआ? जहां डेल प्लस है और जहां न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा। तो इसमें करेक्ट कौन सा शो किया गया है? ये वाई। तो देखो वाई ओनली किसमें दिया है? ये सेकंड ऑप्शन। तो 94 का करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? सेकंड। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़ते हैं अब। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलो देखते हैं कौन सा है इसके बाद। 94 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर 98। सो 98 में क्या है? Select the correct options for increasing stability of carbocation. Again student, अब कार्बेनाइन उधर था, अभी कार्बोकेटाइन है, तो कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी कौन बढ़ाएगा? डोनर ग्रुप बढ़ाएगा कि नहीं, क्योंकि वो उसके पास इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है। अब देखो तीनों में तुम डिफरेंस देखो, देखो ये रिंग के साथ सभी में चारों में रेजोनेंस कर रहा है, तो इन सब में डिफरेंस क्या है? देखो ये मेटा पोजीशन पे CH3 लगा हुआ है, यहां C2H5 लगा है, आइसोप्रोपाइल लगा है, टर्सरी ब्यूटाइल लगा हुआ है। कहने का मतलब ये कि ये चारों मेटा पोजीशन पे स्टूडेंट, ये ध्यान देना जरूरी है। अगर यही पैरा पोजीशन पे रहता तो तुम्हें उसका हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट लेना पड़ता, लेकिन क्योंकि ये मेटा पोजीशन पे है तो मेटा पे तो सिर्फ इंडक्टिव वर्क करेगा।
और क्योंकि हाइपर कंजुगेशन से इस कार्बोकेटाइन को ये सब स्टेबलाइज कर ही नहीं पाएगा। तो इन सब का हम लोग कौन सा इफ़ेक्ट लेंगे? प्लस आई इफ़ेक्ट लेंगे। और हम लोग को पता है कि प्लस आई एल्काइल में अगर देखें तो टर्सरी एल्काइल, फिर सेकेंडरी एल्काइल, फिर प्राइमरी एल्काइल और फिर मिथाइल। यही होगा कि नहीं ऑर्डर? तो सबसे ज़्यादा प्लस आई कौन से केस में हो जाएगा? डी, उसके बाद सी, उसके बाद बी और उसके बाद ए। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी सी बी ए। तो मेटा पे था इसलिए हम लोग प्लस आई लिए। ओके स्टूडेंट्स, तो चलो डी सी बी ए किसमें दिया देखो, D C B A correct answer हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। ओके स्टूडेंट्स, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद। इसको मैं इरेज कर दे रहा हूं और नेक्स्ट क्वेश्चन इसके बाद ये लास्ट है क्वेश्चन नंबर 100। तो 100 क्वेश्चन नंबर जो है ये आईयूपीएसी नेमिंग का है। इस कंपाउंड का आईयूपीएसी नेम कह रहा है, लिख रहे हैं, चलिए देखते हैं। तो देखिए सी डबल बॉन्ड सी है, तो डबल बॉन्ड को प्रायोरिटी दोगे, यहीं से नंबरिंग भी करोगे 1 2 3। अब इधर जाएँगे तो 4 5 6, इधर भी 4 5 6, लेकिन इस साइड राइट साइड में देखें तो ब्रांचिंग है, इसलिए राइट साइड जाएँगे। तो 3 के बाद हो गया 4, 4 के बाद 5, 5 के बाद 6। 4 पे कौन सा ये सब्स्टिट्यूएंट आ गया? इथाइल। और 3 पे कौन सा सब्स्टिट्यूएंट आ गया? 3 कार्बन का प्रोपाइल हो गया। अब तो नाम लिख ही लेंगे हम लोग। तो चलो 4 पे इथाइल है, 3 पे प्रोपाइल है। देखो कहां पे 4 इथाइल 3 प्रोपाइल, 6 कार्बन का चेन है तो रूट वर्ड क्या होगा? हेक्स। और इन डबल बॉन्ड कितने पे है? 1, 1 पे इन। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट इसके लिए? सेकंड ऑप्शन। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये था ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सारा क्वेश्चन जिसको हम लोग डिस्कस किए अच्छे से, और मैं होप करता हूं कि आप सभी को बहुत अच्छे से ये समझ में आया होगा। Thank you students.